जिस दिन Samrat Choudhary भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बने, उस दिन भाजपा के तमाम नेताओं को ऐसा लगा कि अब भाजपा में एक नई पहल होने वाली है। अब भाजपा जो है वो युवाओं के हाथ में जाएगा और भाजपा तेजी से आगे बढ़ेगा। लगातार Samrat Choudhary प्रयास भी कर रहे थे कि भाजपा को युवा बना दिया जाए, भाजपा तेजी से दौड़े। पहले भाजपा बुजुर्गों के हाथ में थी, अब बुजुर्गों के हाथ से भाजपा को निकालकर युवाओं के हाथ में दिया जाए ताकि भाजपा को वो फिर से लेकर तेजी से दौड़ सके और भाजपा बहुत आगे जा सके, क्योंकि भाजपा के सामने 2024 का चुनाव और 2025 का चुनाव है। अभी तक तो भाजपा अगर देखा जाए तो विधानसभा का चुनाव नीतीश कुमार के चेहरे पर लड़ते आई है, लेकिन एक बड़ी चुनौती थी कि किसी भाजपाई के चेहरे पर चुनाव लड़ना था, इसलिए Samrat Choudhary के पास एक बहुत बड़ा कहिए तो दीवार खड़ा था कि अब किसी तरीके से उस दीवार को गिराना था। नीतीश कुमार के चेहरे पर जो लगातार चुनाव लड़ते आए थे उसे बदलना था, भाजपा को एक नया नाम देना था। नाम मतलब कि एक नई पहचान कि किसी तरीके से भाई अब हम नीतीश कुमार के साथ नहीं रहेंगे, हम अब अकेले चुनाव लड़ेंगे। और ये बड़ी जिम्मेदारी थी Samrat Choudhary पर, सब देख रहे थे। और Samrat Choudhary ने जो किया, अब भाजपा के तमाम नेताओं को ये यकीन हो गया है कि हम बहुत आगे जाने वाले हैं। क्या पूरा मामला है वो हम आपको बताएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप Janta Junction पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आपको बताते हैं कि Samrat Choudhary ने ऐसा क्या कर दिया है कि अब तमाम नेता ये मानने को तैयार हो गए हैं कि Samrat Choudhary भाजपा को बहुत आगे लेकर जाने वाले हैं। पहले ये तस्वीर देख लीजिए, Samrat Choudhary की ये तस्वीर है जब वो प्रदेश अध्यक्ष बनकर आए थे, भव्य स्वागत हुआ था, सबने कहा था कि बहुत बड़े चेहरा है Samrat Choudhary, आने वाले भविष्य के बहुत बड़े नेता हैं, मुख्यमंत्री के दावेदार भी हो सकते हैं। लेकिन Samrat Choudhary पर सबसे ज्यादा अगर किसी ने यकीन किया तो वो हैं अमित शाह और जेपी नड्डा। ये इस इन पे क्यों यकीन किए तो वो भी हम आपको बताते हैं। तो कुछ दिन पहले Samrat Choudhary को दिल्ली बुलाया गया। अमित शाह और जेपी नड्डा ने Samrat Choudhary से कहा कि प्रदेश पदाधिकारियों की सूची तैयार करो और सूची इस तरीके से तैयार करो कि हम भी देखना चाहते हैं कि तुम पार्टी के लिए क्या करोगे। अब Samrat Choudhary के ऊपर बहुत प्रेशर था कि एक तरफ प्रदेश पदाधिकारी वो लोग रहते थे जो विधायक भी रहते थे, जो सांसद भी रहते थे, या फिर उन नेताओं के गुट के लोग रहते थे। अब Samrat Choudhary बहुत सोच में पड़ गए थे कि करना क्या है। तमाम सांसदों का फोन, मंत्रियों का फोन, विधायकों का फोन कि मेरे आदमी को बना दो, इनको भेज रहे हैं, इनको प्रदेश पदाधिकारी के लिस्ट में शामिल करो। अब Samrat Choudhary ने इन सबके विपरीत लिस्ट तैयार किया, ऐसा लिस्ट तैयार किया जो लोग सोच में पड़ गए कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन भाजपा जिस तरीके से काम करती है, सम्राट चौधरी ने ठीक उसी तरीके से काम किया जिस तरीके से शीर्ष नेतृत्व दिल्ली का काम करता है कि किसी भी कार्यकर्ता को उठाओ राज्यसभा भेज दो, किसी भी कार्यकर्ता को उठाओ सांसद का टिकट दे दो, और सम्राट चौधरी ने उसी तरीके से किया। लोअर स्तर से भाजपा के तमाम कार्यकर्ताओं को, प्रवक्ताओं को उठाकर उन्होंने प्रदेश पदाधिकारियों की सूची में शामिल कर दिया। इसमें तो एक नाम ऐसा भी है जिसे हम बहुत बखूबी से जानते हैं, संतोष पाठक नाम है, प्रवक्ता थे भाजपा के और अब उपाध्यक्ष बन चुके हैं, बहुत ही सरल स्वभाव के, और वो ना किसी गुट के थे, ना उनके लिए कभी फोन गया था। उन्हें ये भी पता नहीं था कि मैं प्रदेश पदाधिकारियों की सूची में शामिल हो जाऊंगा, लेकिन सम्राट चौधरी ने ये किया और सम्राट चौधरी के इस कदम से भाजपा बहुत आगे जाने वाली है। इस सूची में जितने लोग भी शामिल हुए हैं, सबसे बड़ी बात कि सभी जातियों का इस पे ध्यान दिया गया है और उससे भी बड़ी बात कि उम्र का ध्यान दिया गया है। इसमें सब 45 से ऊपर नीचे के हैं, कोई भी 45 के ऊपर का नहीं है, 45 के सब नीचे के हैं और सब संघर्ष करने वाले हैं। अभी आपको नहीं दिखेगा, लेकिन एक साल दो साल के बाद आपको दिखेगा कि भाजपा कितना आगे जा रहा है, क्योंकि ये सब काम करने वाले हैं। ये लोग ऐसे हैं जो पार्टी को अच्छे से समझते हैं, जो पार्टी को ज्यादा से ज्यादा समय देते हैं। पहले क्या होता था, पहले विधायक को बनाया जाता था, सांसद को बनाया जाता था, और वो लोग क्या करते थे, वो लोग अपने क्षेत्र का काम करते थे, अपना काम करते थे, और उसके बाद समय बचता था तो पार्टी को समय देते थे। इससे पार्टी को काफी नुकसान होता था। लेकिन इस बार जब सम्राट चौधरी को यह मौका मिला तो सम्राट चौधरी ने एक ऐसा सूची तैयार किया जिससे सभी लोग देखते रह गए, और अब सम्राट चौधरी के इस काम को सब लोग तारीफ कर रहे हैं, सब लोग कह रहे हैं कि अब भाजपा बहुत आगे जाने वाली है। और ये जो टीम है, जो सम्राट चौधरी ने अपनी टीम बनाई है, जो प्रदेश पदाधिकारियों की सूची तैयार की है और उसमें जिन लोगों को रखा गया है, जिनको बनाया गया है, सम्राट चौधरी को वो बहुत आगे लेकर जाने वाले हैं। और सम्राट चौधरी अब देख रहे हैं कि ये सभी लोग किसी गुट के नहीं हैं। पहले क्या होता था, पहले गुट बाई पार्टी का पदाधिकारी लिस्ट बनता था कि ये सम्राट चौधरी के गुट के हैं, ये इनके गुट के हैं, ये सुशील मोदी के गुट के हैं, ऐसे पदाधिकारियों की सूची बनती थी, पदाधिकारी बनते भी थे। लेकिन इस बार सम्राट चौधरी ने किसी के गुट का व्यक्ति नहीं लिया, मतलब किसी भी गुट के नेता को अपने लिस्ट में शामिल नहीं किया। जो भी उनको लगा कि ये उसके लिए डिजर्व करता है, वो इस लायक है, उन्हीं लोगों को बनाया गया है। और इस सूची को देखकर जेडीयू और राजद, खास करके जो बिहार में क्षेत्रीय पार्टी हैं, उनको बहुत मिर्ची लग रहा है। वो सोच रहे हैं कि इस तरह का अगर सूची बनाया जाए तो फिर हमारे भी कार्यकर्ता और हमारे भी नेता सोचेंगे कि उन्हें भी उस तरह का पद दिया जाए, नहीं तो फिर पार्टी में टूट हो जाएगी। अब देखते हैं क्या होगा सम्राट चौधरी के इस योद्धाओं की लिस्ट में किस तरीके से सभी लोग आगे बढ़ते हैं, किस तरीके से भाजपा को आगे बढ़ाते हैं और कैसे 2024 और 25 का रणनीति तैयार करते हैं। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहें जनता जंक्शन।